नमस्कार, मैं BRAJMOHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं MOHANSNGH CHANDEL जी, जो पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष हैं जिला सिवनी के और साथ में ही प्रदेश उपाध्यक्ष हैं कांग्रेस कमेटी के पिछड़ा वर्ग विभाग के। तो आज उनसे हम चर्चा करने जा रहे हैं जिस प्रकार से मध्य प्रदेश के हालात हैं, चुनाव खास करके पंचायत चुनाव दो तीन साल से डिले चल रहे हैं, कई बार तारीख की घोषणा होती है फिर चुनाव कैंसिल कर दिए जाते हैं। तो इन सब के पीछे असली वजह क्या है, ये हम जानने की कोशिश करेंगे चंदेल जी से। तो सर, स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
नमस्कार।
तो सर, क्या लगता है जो सरकार की क्या मंशा है, मध्य प्रदेश में अभी पिछले तीन साल से लगभग चुनाव नहीं हो पा रहे हैं?
हमें जो लग रहा है वो बिल्कुल लग नहीं रहा, सत्य है और यथार्थ। प्रदेश की जो सरकार है, शिवराज सिंह जी की सरकार, ये चुनाव कराना नहीं चाह रही, क्योंकि जैसे ही मध्य प्रदेश में पंचायत चुनाव का कार्यकाल समाप्त हुआ था और पिछली जो कांग्रेस की सरकार थी उसने प्रदेश में नए सिरे से पंचायतों का परिसीमन, आरक्षण, ये सब प्रक्रियाएं पूरी कर दी थी, जो कि रोटेशन के आधार पे हुआ था। मगर उसको रद्द करते हुए शिवराज सिंह जी की सरकार ने नया जो अधिसूचना जारी की उसमें उन्होंने रोटेशन को बंद कर दिया था और रोटेशन ना करने के कारण बहुत सारी ऐसी पंचायतें हैं जो जिस वर्ग के लिए आरक्षित थी वो चौदह के आरक्षण पर ही कराने का उन्होंने निर्णय ले लिया। उससे हमारे बहुत सारे लोगों को जो पंचायत में भाग लेना चाह रहे थे, जिन्होंने तैयारी कर रखी थी, उनको वंचित होना पड़ रहा था। तो ऐसे लोग न्यायालय की शरण में चले गए और न्यायालय में जाने से लोग रोटेशन के खिलाफ गए थे। पर यहां आप देखिए, हम तो न्याय व्यवस्था का बड़ा सम्मान करते आए हैं, मगर पिछड़े वर्गों के साथ ये जो होते चला आ रहा है, हमको तो इस पर भी संदेह हो रहा है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ने जो चीज मांगी नहीं गई थी उस तरह का फैसला दे दिया।
क्या लगता है सर, अ, जो पहले महाराष्ट्र में पिछड़ा वर्ग के जो, अ, आरक्षण को ख़त्म किया जाता है पंचायत चुनाव से, उसके बाद में मध्य प्रदेश से, क्या आने वाले समय में पिछड़ा वर्ग को इसका प्रतिनिधित्व मिलेगा?
देखिए, हमें तो लग रहा है एक सुनियोजित षड्यंत्र जो देश के सत्ताधीश हैं, जो उच्च वर्ण से जुड़े हुए लोग हैं, ये सब सत्ता प्रतिष्ठानों पर काबिज हैं और ये सब मिलकर पिछड़ा वर्ग के हक को समाप्त करना चाहते हैं, छीनना चाहते हैं। क्योंकि महाराष्ट्र में जो लोग गए, महाराष्ट्र में सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की और मध्य प्रदेश की जो याचिका है उनको भी उससे क्लब कर दिया और मध्य प्रदेश में उन्होंने बोल दिया कि आप सुप्रीम कोर्ट ने ये आदेश दे दिया कि आप OBC को आरक्षण नहीं देंगे। वैसे भी OBC को जो अभी तक आरक्षण प्रदेश में मिला हुआ था केवल चौदह परसेंट था, जो हमारे सत्ताईस परसेंट जो हमारा जायज हक है उससे आधा चौदह परसेंट का आरक्षण था, उसको भी समाप्त करते हुए बोल दिए कि आप इनको आरक्षण नहीं देंगे। और तब से चुनाव लटक गए हैं, लोग पीड़ित हैं, प्रभावित हैं।
क्या उम्मीद है मतलब सरकार की तरफ से कोई कब तक चुनाव हो सकते हैं?
अब ये तो सरकार ही जान सकती है, क्योंकि अब इसमें माननीय सर्वोच्च न्यायालय का जो आदेश है उसको उनको पहले विड्रा करवाना पड़ेगा संतुष्ट करते हुए, तब जाकर के आगे पिछड़ा वर्ग को अधिकार मिलेगा। और जब पिछड़ा वर्ग को आरक्षण मिल जाएगा तो तभी चुनाव होना चाहिए।
जिस जी, जिस प्रकार से पूरे देश के अंदर ही युवाओं की हालत खस्ता है, युवाओं के लिए रोजगार नहीं है, कोई भी गवर्नमेंट रोजगार के लिए तत्पर नहीं दिख रही है पूरे देश के अंदर, चाहे किसी भी प्रदेश को ले लीजिए।
और
मध्य प्रदेश की बात करें तो अभी दो ताज़े मामले आए हैं कि एक पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा होती है, उसमें सामान्य महिलाओं के लिए मतलब और भूतपूर्व सैनिक हैं उनके लिए कोई रिजर्वेशन नहीं देते हैं। दूसरा व्यापम घोटाला कह सकते हैं, व्यापम घोटाला टू, क्योंकि जिस प्रकार से 25 मार्च को शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ग तीन की जो परीक्षा हुई थी उसका फोटो जो पेपर जैसे का तैसा जो पेपर में आया था वो सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। तो कहीं ना कहीं विपक्ष इन मुद्दों को क्यों नहीं बना पा रहा है? कांग्रेस मेन विपक्ष भूमिका में है मध्य प्रदेश के अंदर, तो इतने इतनी सी बात में अगर कांग्रेस की सत्ता होती तो बीजेपी तो हाहाकार मचा देती। तो ऐसा आप एक प्रदेश का कांग्रेस कमेटी में प्रदेश उपाध्यक्ष हैं पिछड़ा वर्ग विभाग के, तो इस नाते से पूछना चाहूँगा कि आखिर क्यों ऐसा हो?
देखिए, व्यापम के मुद्दे पर कांग्रेस ने हमेशा से लंबी लड़ाई लड़ी, चाहे व्यापम वन हो। व्यापम वन के समय भी पूरे प्रदेश में कांग्रेस ने बहुत बड़ा आंदोलन किया था और पूरे प्रदेश में युवाओं के बीच में इस बात को बहुत मजबूती से उठाया था और नतीजा ये हुआ था कि 2018 में कांग्रेस की सरकार बनी थी।
दूसरी बात, अभी जो चाहे सम, शिक्षक पात्रता परीक्षा हो, चाहे आरक्षक भर्ती हो, और इससे जुड़ा हुआ एक और मुद्दा जो हमारे ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी वाला है, उसमें तो पूरा उन्होंने पूरी लिस्ट भी बना ली थी परीक्षा देने के पहले ही। तो ऐसे तमाम तरह के जो घोटाले हैं वो करके ये जो वास्तविक पात्र लोग हैं उनके अधिकारों को लूटना चाह रही है सरकार और हमारे नौजवानों के भविष्य को बर्बाद करना चाह रही है। और कांग्रेस ने अभी इस मुद्दे को उठाया हुआ है, हमारे प्रदेश अध्यक्ष और हमारे जीतू पटवारी जी के माध्यम से भी इस मुद्दे को उठाया गया है और हम इसकी लड़ाई को लड़ेंगे।
क्या लगता है इसका मास्टरमाइंड कौन हो सकता है? वैसे जनता तो सब समझ रही है, पूरी जनता को पता है कौन इसका मास्टरमाइंड है, क्या है, लेकिन वो नाम खुल के क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि इतना बड़ा घोटाला प्रदेश के अंदर होता है तो हम जैसे लोग, सामान्य लोग तो इसको नहीं कर सकते हैं। एक के बाद एक लगातार पेपर आउट होते हैं, कभी रिजल्ट शीट पहले ही तैयार की जा सकती है, जैसे आपने कहा था जो ग्रामीण विकास अधिकारी की, तो इसमें मतलब डायरेक्ट आरोप क्यों नहीं लग रहे हैं शिवराज पे?
हाँ। देखिए, पिछले बार भी हमारे नेता आदरणीय दिग्विजय सिंह जी ने बिल्कुल नामजद सार्वजनिक रूप से इस बात में बोला था कि इसमें शिवराज सिंह जी दोषी हैं और हमारी पूरी कांग्रेस का और हमारा मानना है कि इसमें शिवराज सिंह जी लिप्त हैं इसमें।
अब SHIVRaj SARKAR को घेरने के लिए कोई ठोस रणनीति अपनाएगी कांग्रेस, और अपनाएगी तो का
निश्चित रूप से प्रदेश स्तर पे जो वरिष्ठ नेता है वो उसकी रणनीति बनाएंगे, हम लोग उसको फॉलो करेंगे और जनता के बीच जाएंगे।
तो जो आप एक जिला पंचायत अध्यक्ष रहे हैं उसके नाते पूछना चाहूँगा कि अधिकतर लोग हमारे आपके एरिया में क्या होता है कि मैं भी मध्य प्रदेश का हूँ, मध्य प्रदेश में मुरैना से हूँ, आप जबलपुर बेल्ट से हैं, सिवनी से हैं, तो एक सरपंची का कितना सरपंच पद होता है, उसमें कितना बजट आता है साल का? क्योंकि हमने देखा है कि लगभग दो दो करोड़ रुपए तो चुनाव में ही खर्च कर देते हैं प्रत्याशी, फिर जीतने के बाद क्या विकास की उम्मीद की जा सकती
नहीं, अब देखिए, पंचायत चुनाव में खैर ये जो आंकड़ा आपने बोला, खैर ये तो अतिशयोक्ति है, इतना तो नहीं होता है।
है? नहीं नहीं सर, प्रूफ हैं इसके हमारे। देखो रिकॉर्ड ऑन रिकॉर्ड तो कोई नहीं देगा कि मैंने दो करोड़ रुपए खर्च कर दिए, लेकिन अक्सर होता है, ज़्यादा से ज़्यादा सत्तर परसेंट पंचायतों में यही होता है।
अब देखिए, चंबल अंचल में अगर ये होता हो तो खैर अब आपको उसका ज़्यादा व्यवहारिक अनुभव होगा, पर हमारे रीजन में महाकौशल क्षेत्र में इतना तो नहीं रहता, मगर रहता है। और रही बात सरपंच के पद में जो बजट की बात करें अपन, तो देखिए, एक तो मनरेगा एक ऐसी योजना है जिसमें आप जो काम करोगे उतना पैसा आएगा और नहीं फर्जी नहीं चलता है।
पूरा काम पूरा काम फर्जी चलता है।
मतलब देखिए, उसके लिए पूरी एजेंसियां हैं, सरकार की एजेंसी है, सब इंजीनियर है, ग्रामीण यांत्रिकी विभाग है।
सर मैं मैं अपना अनुभव बता देता हूँ।
जब तक वो उसको
मुरैना के अंदर जितने भी मनरेगा के काम होते हैं टोटल जेसीबी से होते हैं। उनका जो बनता है, जो आ, क्या बोलते हैं, जो ग्रामीण रहते हैं उसमें जो मजदूरी कार्ड बनता है उनको उनको बस केवल जो उनका ग्यारह सौ जॉब कार्ड वाला, उनके एक एक दिन की हाजिरी में शायद ग्यारह सौ तीस कुछ ऐसे पैसे बनते हैं उनके।
जॉब कार्ड बना
अब कितने, अब उसमें से केवल सौ रुपये निकालने के लिए सरपंच और सेक्रेटरी उसको देते हैं, बाकी का पूरा काम मशीनों से करवाते हैं।
नहीं नहीं नहीं, सब दो सौ अस्सी रुपये।
ये देखने के लिए मिलता है। ये बात अलग है कि मीडिया में नहीं आ रहा है और नहीं आ रहा तो क्यों आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है, हम कोशिश करेंगे आने वाले समय में इसको दिखाएंगे।
देखिए देखिए, हमारा तो आपसे ये कहना है कि आप मीडिया से जुड़े हुए हैं और अगर ऐसे कोई मुद्दे आते हैं तो आप बराबर उनको उठाएं। पर मैं जहां तक अपने महाकौशल रीजन की बात करूं, जबलपुर, सिवनी, छिंदवाड़ा, बालाघाट, मंडला, नरसिंहपुर, हमारे जो पाँच सात ज़िले हैं जिसमें हमारा आना जाना ज़्यादा रहता है, तो बराबर मनरेगा के काम होंगे, लोगों को काम मिलेगा और उनका वैल्यूएशन होता है, तब जाके भुगतान होता है। तो मनरेगा के अलावा एक पंद्रहवां वित्त और जो चौदहवां वित्त है उसकी राशि पंचायतों को आती है विकास के लिए। वो कोई बहुत ज़्यादा नहीं होती, पाँच साल में अगर देखा जाए तो मुश्किल से पचास लाख या एक करोड़ पहुंचती होगी। पर ग्रामीण क्षेत्र में जो विकास के कार्य हैं वो इन चुनाव के माध्यम से प्रभावित हो रहे हैं। हमारा सरकार से फिर से मांग है कि ये जो OBC के आरक्षण के मुद्दे को हल करते हुए और रोटेशन को अपनाते हुए शीघ्र चुनाव प्रदेश सरकार को कराना चाहिए।
जी सर, शुक्रिया आपका समय देने के लिए, हमें समय देने के लिए। आखिर में आप हमारे दर्शकों से क्या कुछ कहना चाहोगे अपनी तरफ से?
दोस्तों, हम तो यही कहना चाहेंगे कि आप जहां भी हैं ग्रामीण क्षेत्र के कार्यों में आप लोग भी अपनी नज़र रखें, ग्राम सभाओं में जाएं और ख़ास तौर पर OBC के बंधुओं से ये कहना चाहूँगा कि आप सब लोग अपने अपने अधिकारों के लिए सजग हों, क्योंकि अगर हम सजग नहीं रहेंगे तो इसी तरह से हमारे अधिकार पर डाका डलते रहेगा। सजग हों और जब भी इस तरह का कोई अन्याय होता है तो उसके खिलाफ, और न केवल OBC बल्कि आम आदमी पर भी अगर कहीं हमको लगता है कि गलत हो रहा है, उसके साथ अत्याचार हो रहा है, तो उसके खिलाफ हमें खड़े होना चाहिए।
धन्यवाद।
Thank you sir. तो ये थे MOHANSNGH CHANDEL जी, जिला पंचायत, पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष सिवनी और प्रदेश उपाध्यक्ष कांग्रेस कमेटी पिछड़ा वर्ग प्रकोष्ठ। आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपके अगर कोई सवाल हैं, चंदेल जी से कोई सवाल हो तो अपने सुझाव, अपने सवाल कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। हम आपके सवालों का जवाब दिलाने की कोशिश करेंगे। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। आप देखते रहिए JANHIT AWAZ और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।